हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है और एक और वीडियो है क्योंकि नया अपडेट है इसलिए आप सभी को देना ज़रूरी है। तो यहाँ पर जो ग्रामीण उद्यमिता संस्थान का जो phase थ्री है तो वो start हो चुका है। तो यहाँ पर जो डेट है वो इकतीस मार्च लास्ट डेट है। जो जैसे कि आप सभी को पता है कि आज जो पंद्रह मार्च है, आज जो सेकंड फ़ेज़ थी उसकी लास्ट डेट थी। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं कि इकतीस मार्च जो तीसरा फेस है, जो लास्ट फेस है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो start हो चुका है। और लगातार सवाल उठ रहे हैं कि सर हम भेजें या नहीं भेजें। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आपको लगता है अभी भी कि ग्रामीण उद्यमिता संस्थान सही है, बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि जो ग्रामीण उद्यमिता संस्थान है उसको हम एक उनतीस सौ रुपये अगर दे भी देंगे तो हमारा दो चार दिन में पैसे वापस आ जाएंगे। जिनकी जॉब है उनका कहना ये है। तो लगातार बहुत सारे लोग लेटर भेज भी रहे हैं। तो आप सब में जिसका भी कहना है कि ग्रामीण उद्यमिता संस्थान को हमें भेजना है या नहीं भेजना है, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि वो आप सभी पे डिपेंड करता है, क्योंकि बहुत सारी बातें कही जा रही है। और एक और बात है, जो साइट पे एक चेंज हुआ था, जैसे कि आप सभी को पता है, साइट पे आपको दिखाता हूँ और बताता हूँ कि क्या चेंज हुआ था। और फिर से वो जो साइट, जैसे कि अब मैं आ चुका हूँ साइट पे, तो जो डिटेल थी यहाँ पर, जो कांटेक्ट था इनका, तो कल परसों वो हट गया था शनिवार को। तो जिस दिन इनकी साइट वर्किंग नहीं रहते, जिस दिन इनका ऑफिस बंद रहता है, तो उस दिन जो रेगुलेशन ऑफिस था, तो ये और यहाँ पर यहाँ पर जो भी इनका एड्रेस था वो बिल्कुल गायब हो चुका था। तो यहाँ पर फिर से आज इनका जो एड्रेस है, जो कोलकाता का एड्रेस है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर लगातार इनको लेके बहुत सारे लोगों के उसमें कंफ्यूजन है कि सर ये क्या हो रहा है, कभी कुछ गायब हो जा रहा है, कभी कुछ गायब हो जा रहा है, तो कहीं इनकी साइट ना गायब हो जाए। तो इसको लेके इसीलिए जो हम वीडियो बना रहे हैं, हमारे मन में बहुत सारी कंफ्यूजन है कि आखिर ये चल क्या रहा है। ग्रामीण उद्यमिता संस्थान कभी कुछ हो जाता है, कभी कुछ हो जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे इंक्वायरी जी यू एस और एट the rate पीछे, तो ऐसी अनेक कमियां हैं। साइड में भी हम किसी की कमियां नहीं गिना रहे हैं, लेकिन जो हम वीडियो बना रहे हैं तो प्रॉपर जानकारी हमारे हम हमें देनी बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए मैं प्रॉपर जानकारी दे रहा हूँ कि यहाँ पर दो चार दिन पहले यहाँ पर ये जो ये एड्रेस था ये गायब हो चुका था, और जो टेंडर की बात कही जा रही थी तो टेंडर भी लगभग से गायब हो चुका है। यहाँ पर इस बार टेंडर भी गया था, लेकिन टेंडर जो भी उत्तराखंड की थी, पंजाब की थी, अभी बताया भी नहीं गया कि कहाँ कहाँ टेंडर किन किन को मिला है। यहाँ पर शायद लिस्ट आ सकती थी, लेकिन इस बार कोई नया अपडेट नहीं है। अपडेट यही है कि जो ये साइट पे यहाँ पर एड्रेस गायब हो गया था, ये वापस आ चुका है। तो ग्रामीण उद्यमिता संस्थान के साथ ऐसे लगातार कहीं बातें कही जा रही हैं और बीच में शायद व्हाट्सएप ग्रुप पे एक वीडियो भी आई थी जिसमें कहा जा रहा था कि जो जी ओ एस की जो वेबसाइट है वो हैक कर दी है किसी ने या खुद किसी ने बताया था। तो ये सारी बातें हैं, इसको लेके जब ये सारी चीज़ें हो जाती हैं तो तो हमारे लिए भी कहना मुश्किल हो जाता है कि ये fake है या real है, क्योंकि इस तरीके की जब भी घटनाएं होती हैं तो बहुत मुश्किल होता है। बहुत सारे लोगों ने ये भी कहा है कि कहा है और शायद बहुत सारे लोगों ने पुलिस केस भी करा है जो साइबर क्राइम होता है। तो इसको लेके बहुत सारी जो सवाल हैं वो सामने आ रहे हैं। तो गाइस इसलिए मैं ये कहना चाहूँगा कि जो भी आप सभी का फैसला होगा सोच समझ के आप सभी फैसला करिए। ऐसे मैं आप सभी के लिए वीडियो बनाता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।